Hello students, good morning to all of you. You are welcomed again on my channel that is JS Academy and uh, today we will discuss about a very important topic that is digestive system. देखिए डाइजेस्टिव सिस्टम के बारे में पढ़ेंगे आज हम और इसको ध्यान से समझिएगा बिकॉज़ किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में अगर आप बैठते हैं तो वहाँ से दो क्वेश्चन या एक क्वेश्चन यहाँ से हंड्रेड परसेंट पूछा जाता है बच्चों। Only not only for tenth class for every competitive exam it is a very important topic. तो देखो मैं इंट्रोडक्शन देता हूँ आपको इस चैप्टर में क्या है। माउथ और माउथ कैविटी, इसको बकल कैविटी भी बोला जाता है बच्चों। बकल कैविटी होती है ये। बकल कैविटी का मतलब हिंदी में होता है भाई मुख गुहा, मुख गुहा। ये जो है यहाँ पे बकल कैविटी। सबसे पहले भोजन क्या है भाई, यहीं पे इंटर करेगा भाई। सबसे पहले फूड कहाँ इंटर करता है, बकल कैविटी में। यहाँ से सपोज करो ये भोजन आया इस तरह से, तो ये चलेगा, कंटिन्यू मूव करेगा। ये हमारी ओसोफेगस होती है, इसको एसोफेगस या ओसोफेगस बोलते हैं भाई, ओसोफेगस, ठीक है। इसके अंदर से फूड जाएगा, जाते जाते क्या है, पूरी की पूरी एलिमेंट्री कैनल होती है। ये एलिमेंट्री कैनल हमारी सबसे लॉन्गेस्ट पार्ट होता है बच्चों डाइजेस्टिव सिस्टम का, तीस फीट की होती है भाई ये, नौ मीटर लॉन्ग, ठीक है। इसकी लंबाई कितनी होती है, नाइन मीटर और थर्टी फीट, ठीक है। सबसे लंबा पार्ट अगर कोई पूछ ले डाइजेस्टिव सिस्टम का तो एलिमेंट्री कैनल हमारी होती है, एलिमेंट्री कैनाल। इसके कई नाम हैं बच्चों, आपने पढ़े भी होंगे, इसको फूड पाइप भी बोलते हैं, फूड पाइप, ठीक है, क्लियर है। तो नेक्स्ट जब फूड आगे चलेगा उसके बाद कंटिन्यूसली फूड हमारा कहाँ पर जाएगा, ये जे आकार का जो पेट होता है हमारा, जो स्टोमक है वो क्या है, जे शेप्ड का होता है। कई बुकों में इसको यू शेप भी दिखाते हैं भाई, ठीक है। तो ये जे शेप का स्टमक हो गया। उसके बाद क्या है, पेनक्रियाज से कुछ जूसेस वगैरह निकलते हैं, पेनक्रियाज अग्नाशय होता है यहाँ पे जाके। उसके बाद हमारे पास क्या है, लीवर, सबसे बड़ी लार्जेस्ट ग्लैंड अगर मैं बोलूँ, हमारे शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि, largest gland that is liver. Liver हमारा क्या है, सबसे बड़ी ग्रंथि होती है भाई बॉडी की। देख भी रहे हो आप इस डाइजेस्टिव सिस्टम में सबसे बड़ा पार्ट आपको दिखता होगा ये, ठीक है। उसके बाद देखो गाल ब्लैडर होती है इसके साइड में ही, जहाँ से क्या है बाइल जूस स्टोर होता है। बाइल जूस होता है पीत रस। बाइल जूस किसको बोलते हैं बच्चों, पीत रस को बोलते हैं, जो कि फैट को क्या करता है, फैट का पाचन करता है भाई। जो हम घी वगैरह खाते हैं, ऑयली चीज़ें खाते हैं, तो उनको पीत रस, ये बाइल जूस ही क्या करता है, डाइजेस्ट करता है, ठीक है। उसके बाद हमारे पास होती है इसमें छोटी आंत। छोटी आंत देखो ये अंदर की तरफ है, नाम इसका छोटी आंत है मगर ये बड़ी होती है, ठीक है। इसकी लेंथ कितनी होती है ये भी आपको बताएंगे इस लेक्चर के अंदर। और फिर उसके बाद बड़ी आंत आती है हमारी साइडों में जो ये होती है, इस बड़ी आंत की लेंथ कितनी होती है ये भी आपको इसमें बताया जाएगा। फिर उसके बाद रेक्टम होता है जिससे हम एक्सक्रीट करते हैं वेस्ट प्रोडक्ट, ठीक है। एनस होता है फिर वही उसके बाद, ठीक है। ये कुछ पार्ट्स मैंने डिस्कस किए हैं, चलो वन बाय वन डिस्कस करते हैं। You can also see here एक डिओडनम होता है। ये डिओडनम क्या होता है बच्चों? जहाँ से हमारे पेट के साथ, ये हमारा पेट है जी आकार का, इस पेट के साथ जहाँ से आंत, छोटी आंत कनेक्ट होती है, तो उसका जो फर्स्ट पार्ट है ना कनेक्शन का, वही हमारा डिओडनम होता है, वही याद रखना इसको भी आप, ठीक है, क्लियर। यहाँ से जो भी जूस या फिर फूड होगा हमारा, वो फूड बिल्कुल ही मुकस फॉर्म में, मुकस फॉर्म क्या होती है भाई? मुकस फॉर्म में यानी कि जैसे बलगम रूप में बिल्कुल पिसा हुआ फ्लूइड बन के, लिक्विड बन के वो छोटी आंत में रस के रूप में जाता है। और भोजन का कंप्लीट डाइजेशन अगर मैं बोलूँ तो कहाँ होता है? छोटी आंत में ही भोजन पूरा का पूरा डाइजेस्ट होता है। वैसे डाइजेशन हमारा माउथ से ही स्टार्ट हो जाता है, बकल कैविटी से ही डाइजेशन स्टार्ट हो जाता है, ठीक है, क्लियर। तो आप देख सकते हैं ये, ये होती है छोटी आंत, और इस छोटी आंत के अंदर क्या है, ये देखो, ये फिंगर लाइक प्रोजेक्शन, ये इनको विलीज बोला जाता है, ये विलाइज होती हैं भाई, और ये विलाइज सरफेस एरिया बढ़ाती हैं ताकि भोजन और ज़्यादा आ सके उसके अंदर कई बार, ठीक है। फिर ये पार्ट होता है अपना इलियम, ठीक है, क्योंकि अपनी आंत में जो ई कोली एक बैक्टीरिया हो पाया जाता है, ई कोली, ठीक है। अपेंडिक्स ये होती है, कई बार ये अपेंडिक्स हमारी जो आंत उतर जाती है, अपेंडिक्स बीमारी भी होती है ना, कई बार ऑपरेशन करवाते हो आप, तो आंत का उतरना ही क्या कहलाता है, आंत का उतरना, ज़्यादा खाने की वजह से या फिर कोई और रीज़न हो सकता है जिसकी वजह से ये आंत उतर जाती है यहाँ से, और उतरने के बाद ये बढ़नी शुरू हो जाती है इस तरह से, और हमारी, हमारे को क्या है बहुत ज़्यादा पेन होता है जिसकी वजह से हम इसको फिर दोबारा ऑपरेट करवाते हैं, इसको काटना पड़ता है, ठीक है, क्लियर। तो let us start, describe the process of digestion in man. चलिए मनुष्य के अंदर पाचन कैसे होता है एक्सप्लेन करो भाई, ठीक है। Digestion may be define as hydrolysis of complex organic molecule. भाई क्या होता है, जो कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल होता है हमारे शरीर में, जो कॉम्प्लेक्स हम फूड खाते हैं, जैसे मैंने खाया कोई भी फूड, जैसे मैंने रोटी खाई, कुछ सब्जी खाई, तो वो क्या है, एक कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल होते हैं उसके बड़े बड़े। पहली बात तो हम बकल कैविटी में उसको लेके जाएंगे, बकल कैविटी में दांतों से उसको चबाएंगे, स्मॉल पीसेज में तोड़ने की कोशिश करेंगे, फिर भी वो टूटेगा नहीं, है ना। फिर क्या करेंगे हम, हाइड्रोलिसिस होगा उसका, पेट के अंदर जाएगा, with the help of enzyme, एंजाइमों की सहायता से वो टूटेगा। In simpler and diffusible component, छोटे छोटे सूक्ष्म या फिर टूटने योग्य पदार्थों में टूटेगा, which can be absorbed. फिर क्या होगा, वो गैस्ट्रो, जो हमारी इंटेस्टिनल, गैस्ट्रो इंटेस्टिनल ट्रैक होता है अपना, फिर उसका यूटिलाइजेशन होगा, वहाँ पे एब्जॉर्प्शन होगा उसका, अलग अलग प्रोसेस होंगे, ठीक है। Thus it include both mechanical and chemical breakdown of the indigested, ingested मतलब इंजेस्टेड फूड मटेरियल। इस तरह से क्या है, जो भोजन हमने खाया है उसका मैकेनिकल भी और केमिकल भी ब्रेकडाउन होना ज़रूरी है, है ना, क्लियर है। मैकेनिकल का मतलब वो अपने आप जाएगा, जैसे और केमिकल का देखो, मैकेनिकल में जैसे मैंने मुंह के अंदर उसको चबाया, चीव किया, चीविंग प्रोसेस, वो तो क्या हो गया भाई मैकेनिकल। और ब्रेक, केमिकल ब्रेकडाउन का मतलब है जो भी एंजाइम आएंगे वो एंजाइम उसको क्या करेंगे और ज़्यादा तोड़ेंगे, जिसकी वजह से उसको मैं बोलूँगा फिर chemical breakdown of the ingested food. Ingested मतलब जो लिया गया भोजन है, ठीक है। उसके बाद it start in, in the mouth, जो डाइजेशन है बच्चों वो माउथ में शुरू हो जाता है, माउथ मतलब buccal cavity, and continues into small intestine, और जाके पूरा कहाँ पर होता है, संपूर्ण जो भोजन का जो डाइजेशन है वो कहाँ पर होता है, complete digestion of food take place in the small intestine, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, नेक्स्ट पार्ट में देखो क्या पढ़ेंगे इसके अंदर हम। नेक्स्ट पार्ट हमारे पास है डाइजेशन दो प्रकार का भाई, two types of digestion here. तो देखिए डाइजेशन दो प्रकार का बताया गया है, इंट्रासेलुलर डाइजेशन जिसके अंदर क्या है यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म, एक कोशिकीय जीवों में जैसे अमीबा है, वो फूड को क्या करता है भाई अपनी सरफेस से लेता है, एंडोसाइटोसिस प्रोसेस से, क्योंकि अमीबा के एक इस प्रकार का जीव होता है जो बीच से टूट जाता है या फिर भोजन को क्या है कहीं से भी ले लेता है, इनगल्फ्ड करता है वो फूड को। Digested within the cell, इसकी सेल में डाइजेस्टेड होता है। This type of digestion occurring within the cell, cell में डाइजेशन होता है उसको हम बोलते हैं बच्चों इंट्रासेलुलर डाइजेशन, लाइक अमीबा। अब होता है एक्स्ट्रा सेलुलर या फिर इंटरसेलुलर भी बोलते हैं इसको। इन हायर मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म, जो हायर हमारे बहुकोशिकीय जीव होते हैं जो मल्टी सेलुलर हैं, जैसे हमारा शरीर खुद ही इसमें है। The food put into the cavity canal, जिसको हम पहले भोजन को क्या बकल कैविटी में लेते हैं, कैनल में लेते हैं, खाते हैं, फिर वो एलिमेंट्री कैनल में जाता है, उसके बाद डाइजेस्टिव ट्रैक में जाता है, जिसको डाइजेस्टिव ट्रैक भी बोलते हैं एलिमेंट्री कैनल को, वेयर फूड is digested, जहाँ पर भोजन डाइजेस्ट हो जाता है, एंड एब्जॉर्ब इनटू ब्लड, उसको ब्लड के अंदर, तो इस तरह से भोजन हमारा क्या है एब्जॉर्ब कर लिया जाता है अभी इनटू ब्लड टू रिच, फिर क्या होता है to reach different part of the body for proper utilization, फिर हमारी सारी बॉडी में वो चला जाता है। The undigested food if any pass out of the body through the other end of the alimentary canal, alimentary canal का जो दूसरा सिरा है नीचे की तरफ, उससे वो क्या है अनडाइजेस्टेड फूड बाहर निकल जाता है, ठीक है। इसी को बोलते हैं बच्चों एक्स्ट्रा सेलुलर डाइजेशन। चलिए डाइजेशन in man की बात मैं करता हूँ। अब जो मनुष्य के अंदर डाइजेशन है वो क्या होता है, by a man does not take place particular region of different tract. अब ये बोला कि इसके अंदर जो है अलग अलग पार्ट है हमारे जो एक्सप्लेन करने पड़ेंगे। सबसे पहले digestion of food in mouth, buccal cavity, मुख गुहा में पाचन। In the man the process of digestion start in the mouth. मनुष्य के शरीर में तो जो भोजन का पाचन है वो मुंह में ही शुरू हो जाता है, मुंह से ही। इन माउथ, जो मुंह के अंदर क्या होता है, टीथ भोजन को ब्रेक डाउन करते हैं by the process of mastication. Mastication क्या होता है, चरवण मतलब उसको चीव करके, चबा के क्या है, वो भोजन को तोड़ देते हैं स्मॉल पीसेज में। ड्यूरिंग दिस प्रोसेस, इस प्रक्रिया के दौरान the food is thoroughly mix with saliva. इस तरह से भोजन मुंह के अंदर क्या होती है बच्चों, लार होती है, सलाइवा होती है, और वो सलाइवा क्या है, भोजन के साथ मिक्स हो जाती है, क्योंकि सलाइवरी ग्लैंड उसको रिलीज कर देती हैं, है ना। इट कंटेन एन एंजाइम, इस सलाइवरी जो ग्लैंड होती है उनके अंदर क्या है, एंजाइम होते हैं। एक तो टाइलिन होता है जिसको एमाइलेज भी बोला जाता है, टाइलिन भी बोला जाता है, जिससे क्या है, केमिकल डाइजेशन होता है स्टार्च का। मतलब स्टार्च तो हमारे मुंह के अंदर ही डाइजेस्टेड होना शुरू हो जाता है, अगर कोई पूछ ले तो आपसे। उसके बाद देखो, the masticated and partially digested food is then, अब जो मैस्टिकेटेड भोजन है, जो थोड़ा बहुत डाइजेस्टेड भोजन भी है हमारे मुंह के अंदर, वो क्या करता है, then round off in the form of small ball, वो छोटे छोटे बाल के रूप में आंत के अंदर से ऐसे नीचे जाता है, है ना। जो ये इंटेस्टाइन, ये हमारी एलिमेंट्री कैनल होती है, सॉरी, इसके अंदर से वो ऐसे नीचे जाता है बाल की फॉर्म में घूम घूम के, ठीक है। उसके बाद क्या होगा फिर, एंड कॉल्ड द बोलस, उसको बोलस बोलते हैं हम। With the help of tongue, जीभ की सहायता से, is pass through the oesophagus, इसको हम एसोफेगस में पास करवाते हैं। एसोफेगस मतलब फूड पाइप जो होती है, या गुलेट भी बोलते हैं इसको, ठीक है। जहाँ से भोजन हमारे स्टमक में चला जाता है। और यहाँ पे ये भोजन जो जाता है बच्चों, ये एलिमेंट्री कैनाल में, यहाँ से देखो लैरिंग्स से ये जो भोजन यहाँ से जाता है एलिमेंट्री कैनाल में, इसकी मूवमेंट, जो भोजन की मूवमेंट होती है बच्चों, ये भोजन पहली बात तो मिक्स हो चुका है, चिकना हो चुका है, जिसकी वजह से ये एक इनवॉलेंट्री एक्शन हो गया, अपने आप जाएगा फिर तो ये। देखा नहीं आपने, कई बार हम गले में कुछ चीज़ ऐसे खेलते हैं, प्ले करते हैं, उसको मुंह में रखते हैं, तो कई बार वो सिक्का तक भी हमारे मुंह में चला जाता है। क्या वो बीच में रुकता है? नहीं, एक मोशन होती है जिसकी वजह से वो ऐसा होता है, इनवॉलेंट्री अपने आप होती है फिर वो। इसको बोलते हैं बच्चों पेरिस्टेलिट, पेरिस्टेल्टिक मूवमेंट, पेरिस्टेल्टिक मूवमेंट बोलते हैं इसको। अपने आप होने वाली मूवमेंट है ये, जिसकी वजह से भोजन एक लुब्रिकेंट के रूप में नीचे जाता है, चिकनाई पैदा करके, ठीक है। डाइजेशन इन स्टमक, अब भोजन स्टमक में आ चुका है। स्टमक के अंदर क्या है, जो पार्शियली डाइजेस्टेड फूड हमारा आया है वो क्या है, एक्ट करते हैं उसके ऊपर गैस्ट्रिक जूस, पेट के अंदर से कुछ गैस्ट्रिक जूस निकलते हैं, वो गैस्ट्रिक ग्लैंड से निकलते हैं, जिनके अंदर एच सी एल भी होता है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड, यहाँ से पेप्सिन, रेनिन और गैस्ट्रिक लाइपेज निकलते हैं। गैस्ट्रिक जूस हमारा क्या है, composite secretion of at least three different type of cell. भाई गैस्ट्रिक जूस में तीन प्रकार की सेल हमारी होती हैं, एक तो बच्चों है पेरिटल सेल्स, एक चीफ सेल और एक mucus cell. The parietal cell secrete, parietal cell से निकलता है एच सी एल, पूछा जा सकता है यहाँ पे आपसे। और the chief cell supply pepsin, chief cell से निकलता है पेप्सिन। और जो अदर एंजाइम है जैसे रेनिन और मुकस हमारा क्या है, मुकस से निकलता है mucin in the form in the stomach, ठीक है। उसके बाद क्या है बच्चों, ठीक है, pepsin break down the protein. देखो पेप्सिन का काम क्या है, जो भी प्रोटीन हम खाते हैं, प्रोटीन तो बहुत बड़ा स्ट्रक्चर है, कॉम्प्लेक्स एक सब्सटेंस है हमारा, तो उसको क्या है सिंपलर सब्सटेंस में बदलना जरूरी है कि नहीं है? यस। तो प्रोटीन को क्या करता है, ब्रेक डाउन करके स्मॉलर मॉलिक्यूल में तोड़ता है जो पेप्टाइड होते हैं। प्रोटीन, प्रोटीन के पेप्टाइड ही हमारे शरीर में फिर अमीनो एसिड ऐसे पचता है प्रोटीन हमारे शरीर में, ठीक है। देखो पेप्सिन ने क्या किया, प्रोटीन को तोड़ दिया स्मॉलर मॉलिक्यूल में, पेप्टाइडेज में, और the process is aided by the addition of H C L, उसमें क्या है, which not only activate the various enzyme but also turn the food into soap या चाइम। इससे भोजन क्या है, एक सेमी फ्लूइड टाइप का हो जाता है। चाइम का मतलब है भोजन एक तरह से मतलब सेमी सॉलिड हो जाता है अभी, जो जा सकता आसानी से। This chyme passes into the duodenum, मतलब भोजन का एक क्या है, एक, एक टाइप का रस्सा बन गया, और ये रस हमारा क्या है, डिओडनम में जाता है। डिओडनम मैंने बताया था ना, डिओडनम क्या होती है भाई, जो हमारी ये जैसे हमारा पेट है, ये देखो ये पेट के अंदर से भोजन छोटी आंत का जो पहला पार्ट है ना, इसी को बोलते हैं। यहाँ से फूड जो है एक रस के रूप में जाता है हमारे छोटी आंत में, फिर छोटी आंत हमारी कोल्ड टाइप की होती है ऐसे घूम घूम के, ठीक है। तो ये इस first part of stomach which is connected with small intestine that is called duodenum. अब भोजन यहाँ से डिओडनम में चला गया, उसके बाद क्या करेंगे देखो फर्दर एक्शन, यानी फिर हमारा क्या स्मॉल इंटेस्टाइन आ गई भाई। पहली बात तो आप याद रखो स्मॉल इंटेस्टाइन की लेंथ सात मीटर होती है, फुट में बात करोगे तो ये बाईस फीट की होती है भाई, ठीक है, काफ़ी लंबी है। नाम स्मॉल इंटेस्टाइन है लेकिन है लंबी इतनी ज़्यादा। In the interior anterior part of the small intestine, जो स्मॉल इंटेस्टाइन का पहला पार्ट है जहाँ से भोजन इंटर किया है, duodenum, the food chyme is mix with the bile juice. यहाँ पे जो भोजन का एक रस है वो बाइल जूस से मिलता है, जो लीवर से निकलता है, पेनक्रियाटिक जूस भी बोलते हैं जिसके फ्रॉम पेनक्रियाज से निकलता है, जो इंटेस्टाइन जूस हमारा इंटेस्टाइन ग्लैंड से निकलता है। The combined effect of these juices, ये जूस आपस में मिलके क्या करते हैं फिर, the chief chemical change of the intestinal digestion, these juices contain enzyme. In juice के अंदर बच्चों एंजाइम होते हैं जो कि डाइजेस्ट करते हैं कार्बोहाइड्रेट को, प्रोटीन को और फैट को, ठीक है। The break down the broken food material is then diffuse through the epithelial cell of the intestinal villi. जो विली होती हैं हमारी फिंगर लाइक प्रोजेक्शन आंत के अंदर, वहाँ से फिर क्या होता है, ये जो फूड हमारा डाइजेस्टेड या फिर ब्रोकन फूड है वो क्या है उनके अंदर से चला जाता है फिर, ठीक है। इस तरह से देखो ब्लड के वेसल में जो हमारे वेसल हैं उनके अंदर भोजन चला जाता है, जिसकी वजह से क्या होता है फिर वो डिफरेंट डिफरेंट सेल के पास भोजन को ले जाते हैं और सेल से हमें क्या फिर मसल बनते हैं, फिर हमें एनर्जी मिलती है और फिर हमें एक्टिविटी करते हैं डिफरेंट डिफरेंट। लास्ट स्टेप देखो बच्चों, डाइजेशन इन लार्ज इंटेस्टाइन, बड़ी आंत में पाचन। The process of digestion does not take place in this region. इस क्षेत्र में क्या है भोजन का पाचन पहली बात तो होता ही नहीं। It secrete mucus, यहाँ से एक मुकस सिक्रीट होता है बच्चों, जो मुकस मतलब एक बलगम टाइप का एक substance which serve as lubricant for easy passage of the undigested matter in the form of faeces जिससे फिर क्या है फेजेस बनते हैं हमारे शरीर में जो ये मत जो पचता नहीं है भोजन एक टाइप से उसको लेटरिंग बोल लो आप, वो बनती है भाई, ठीक है। और उससे फिर क्या होता है, वो लुब्रिकेंट मिलता है कहाँ से, मुकस से, बलगम जैसा पदार्थ मिलता है जो उसको लुब्रिकेट बना देता है। The intestinal wall also absorb water from the undigested food. अब जो पचा हुआ अनडाइजेस्टेड फूड है, अपाचित भोजन है, उससे क्या है, जो इस इंटेस्टिनल वाल होती हैं, जो बड़ी आंत की वाल है, वो भोजन मतलब पानी को भी एब्जॉर्ब करती है ताकि इस, ये सेमी फ्लूइड हो सके, जिससे उसमें फिर पैसेज में प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। Food material pass into it which is ultimately egested through the anus. फिर उसको एनस से क्या है, निकाल दिया जाता है। और इस तरह से हमारा डाइजेशन कंप्लीट हुआ, डाइजेशन इन ह्यूमंस, ठीक है। तो आपको कोई प्रॉब्लम हो तो डिस्कस करें, अदरवाइज इस टॉपिक को राइट करें और लर्न करें साथ साथ में, ठीक है। Thanks for watching, we will soon appear for next video. Bye bye.